की तेस ऐह आज आ सैंद ए Bowlा शब्र चीकन और जबीकष लिए हमने लिया जिकनजिंग तन हम आधा बिभा दोघ Ub मीडियम साइज जोटी ड्ड़ि प्याज लिए हैं चार बड़े चमठ तेल लिया है जो तेल है ने चार बड़े चमठ इसी लिये लिया है क्यूंगे उसमें प्यास भी हम फ्राइ करेंगे दो चमठ आथा लसान पेस लिया है कभी चिकन का कोई भी इक बनाये उसमें ज्यादा एट करिये एक नीबू, एक चमच, लाल मिर्च पॉरल, करीन कलर में थोड़ा पानी मिला का रहा है, घारीघन, पुदी, और हैं पिछ। दाल थीनी शाजी राय लाई थी हम ये पकवान मेट करेंगे ये देखिए जीरा और धनिया हमने दोनों मिला कर लिया है पीस लिया है ये है गरम मसाला पॉडर एक चमच नमक हाफ चमच हल्दी पॉडर हाफ चमच काली मिच पॉडर आए हम आपको बनाने का तरीखा ओगे, अदर भीपाम काली मिच पॉडर चाली मिच पॉडर आए हर्ण है या ओगे उचनी का तरैप काली मिच पॉडर आखेँ से मृने a दडिया दाला है गरा मसाली पारटा दाल दीय है ये देखे लिए हम रिए आख्रालिये ही इस जब्रस द नमक सारे नrun चाई हमने मिला लिएं है अब हमहीं सेसे हाथ ste रखना है इसे हम अदिए गंटे के लिए रखेंगे इसी तरीखे से अभी हम इसमें कोतमिर, पूतिना और हरी मिल भी पीस कर मिलाएंगे ताधि जुब आदम का पेद इसमीं पीस कर मिलाएंगे हम अच्छे से देखिए अभी हम वो भी पीस कर इसमीं मिलाएंगे और साथ में हम डालेंगे इसमें बहुत अच्छी रिषैपी है ये फंक्शन्स में कहीं भी बहुत जयदा बनाते है हाइदराबाद में आप भी बना यह बहुत टेस्टी रसे भी है यह रोटी से चावल से भी आप खा सकते हैं कि अधिके हम इसमें मिलाएंगे कोथमीच, पुदेना और हरीमेच पीस लिया हमने इदिके काजू और बादम इसके को भी हमने पीस लिया है इन सारी की दो अच्छे से मिला लेगे बहुत ही अच्छी रसेपी है आप जरूर ट्राइए करिए इंशालला को पसन आएगी आप इसे जादा तर हाथ से ही मिलाएं जो मसाला है चिकल में अच्छे से मिलना चाहिए में आफे आप जरूरा को प्यादा रहां रखेंगे इंगे अच्छे से करम हो गया है अच्छे से लाल हो गए है प्याज अथ्य से डाल हगई है अब हम इसे प्लेट में निकाल देंगे प्याज आमने निकाल दी है यह देखिए शाजिरा एलेची और दाल तीग दालेंगे हम अब हम सारा इप्रीक नाट करेंगे यह देखिए हमने सारा चिकन इसमें दाल दिया है इसे हम यह देखिए इस पीटार पर प्रस्मेट के लिए रखेंगा ठापकर यह देखिए साथ हम इसमें जो प्यास करके निकाल देखें वह दाल देंगे इसमें इसे अच्छे से मिला लेंगे और हम जास को धीमा कर देंगे जो चिकन है यह अच्छे से कर देंगा 10-15 मिट तक भीज़ाप कर धीमे पर रखेंगे बहुत ही अच्छी रसे पी है आप जरूर ट्राइए करिए अब हम इसे 10-15 मिट के लिए ठापकर धीमे पर पकाईए यह देखिए चिकन अच्छे से गल रहा है धीमे पर हम अच्छे से पका रहा है ऐसे चिकन और गलने का है एच्छे से बीच-बीच में हम हिलाते रहेंगे दहिंका पाग अच्छे से सूख गया है अब हम इस एच्छे से भूनेंगे 10-15 मिट कर उखिए तर बहुत यह अच्छी रसेपी है यह अब हम इसे त cost आख़ा इसी पेटांस पर अच्छी से भूते जाएंगे घो सारा मसाला है अच्छी से भानेंगा यह दीए एक गरम ग्रेंट नरेशी हो गया है हमने इस सक्षिक भूना हे यह दिखे टीकन बेस में अच्छी तरोगे जो गाया है सारे मसाल को हमने अब हम इसमें जादेंगे हाफ नीबू, एक नीबू हमने अरड़ी चिकन में आट कर दिया था, तो देखें हाफ नीबू हम इसमें जादेंगे, थोड़ा सा नम्मक आट करेंगे, पोचमच, अब इन सारे चीज़ों को मिला लेंगे इसमें ग्रेवी भी है, आप इसे फोड़ावल से भी खा सकते हैं, रोटी से भी खा सकते हैं, अब हम इसे घीमे पर पांच मेट के लिए रखेंगे इस आलान अच्छे से दम हो गया है, अच्छे से तैयार हो गया है, अच्छे से रडी हो गया है, अब हम इसे सर्फ करेंगे रेडी हो गया है, गिरीन चिकन ये देखिए, बहुत यच्छी रेसेपी है, आप लोग ज़रूर ट्राइ करिए, इन्शालला आप लोग ज़रूर पसनाएंगी प्लीज मेरे चैनल को सबस्क्राइब करिए, मेरे वीडियो को लाइक करिए, मेरे वीडियो को शेयर करिए, इन्शालला नए रेसेपी के साथ फिर मुलाखात होंगी, अल्ला हाफिस